जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो में UP police jail warden और fireman की दोनों की अलग अलग एक्सेप्टेड cutoff बताऊंगा। दोनों में normalization मार्क्स कितने मिलेंगे, नंबर ऑफ वैकेंसीज़ क्या हैं जेल वार्डन में, fireman में और घुड़सवार में कितने कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज़ हैं। सो आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं अपने यूट्यूब चैनल पर ऐसी ही यूपी पुलिस की न्यू वैकेंसी और यूपी पुलिस की रिजल्ट की अपडेट सबसे पहले देता रहता हूं। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल का एक ही लक्ष्य और आपका भी एक ही लक्ष्य होना चाहिए, आपकी बारी नौकरी सरकारी। जब तक 2022 आए आप अपनी सरकारी नौकरी यानी आप अपनी यूनिफॉर्म में हों। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, क्योंकि यहीं पर आपको free mock test, RRB, NTPC, group D, railway, police free mock test आपको यहीं पे प्रोवाइड किए जाते हैं बिना किसी कॉस्ट के। वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, या आप टेलीग्राम में जाके गवर्नमेंट जॉब अलर्ट के नाम से भी सर्च करके वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं। अगर वीडियो बढ़िया लगे ना तो लाइक करना मत भूलिएगा, और कोई दिल की बात है ना तो कमेंट में आप मुझसे बोल दीजिएगा। और जो लोग चैनल में पहले बार विजिट कर रहे हैं ना, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलें, क्योंकि यूपी पुलिस की कोई भी अपडेट सबसे पहले आपको इसी चैनल पर मिलेगी। सबसे पहले UP police jail warden cut off की सबसे सटीक जानकारी आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि अगर आप कोई भी पार्ट मिस करते हैं तो आप cutoff की सारी जानकारी नहीं ले पाएंगे, इसमें आपका ही घाटा है, क्योंकि आपने अभी तक रनिंग चालू नहीं की होगी। इस cutoff के देखने के बाद आप रनिंग कल से ही यानी कि आज से ही रनिंग आप चालू कर दीजिएगा। सबसे पहले फायरमैन वैकेंसीज़ की बात कर लेते हैं कि फायरमैन की नंबर ऑफ वैकेंसीज़ कितनी होने वाली है। सबसे पहले फायरमैन की वैकेंसी की बात कर लेते हैं। फायरमैन में जनरल वालों की 1034 पोस्ट हैं, ओबीसी की 557 पोस्ट हैं, एससी की 433 पोस्ट हैं और एसटी की 41 पोस्ट यहाँ पे फायरमैन में मिलने वाली हैं। टोटल फायरमैन पोस्ट की बात कर लें तो 2065 यहाँ पे फायरमैन पोस्ट में आपको मिलेंगी। UP police jail warden vacancy की बात कर लेते हैं। यूपी पुलिस जेल वार्डन कितनी वैकेंसी है तो जनरल वालों की यहाँ पे 1557 वैकेंसी, ओबीसी की 813 है, एससी की 632 है और एसटी की 60 पोस्ट यहाँ पे मिलने वाली हैं। टोटल मेल्स की, ये मेल्स की वैकेंसी थी जो मैं अभी बता रहा था, इसमें टोटल मेल्स की वैकेंसी 3015 यहाँ पे आपको मिल जाएंगी मेल्स की तरफ से वैकेंसी। यहाँ पे फीमेल्स की बात कर लेते हैं, फीमेल्स की कितनी कितनी दी गई हैं तो फीमेल्स की जनरल वालों के लिए 314 है, ओबीसी के लिए 169 पोस्ट है, एससी के लिए 131 है और एसटी के लिए 12 पोस्ट यहाँ पे फायरमैन में, सॉरी जेल वार्डन में आपको फीमेल्स के लिए पोस्ट ये मिल जाती है। टोटल फीमेल्स की बात कर लें तो 626 पोस्ट फीमेल्स के लिए टोटल पोस्ट यहाँ पे अवेलेबल हैं।
कैवलरी यानी घुड़सवार की बात कर लेते हैं। जनरल वालों के लिए 51 पोस्ट है, ओबीसी के लिए 28 पोस्ट है, एससी के लिए 21 है और एसटी के लिए 2 पोस्ट यहाँ पे रखी गई हैं। टोटल पोस्ट यहाँ पे घुड़सवार की 102 पोस्ट रखी गई हैं। टोटल fireman, jail warden और घुड़सवार की टोटल वैकेंसीज की बात कर लें तो 5805 पोस्ट यहाँ पे मिलने वाली है। ये जेल वार्डन, fireman और घुड़सवार में तीनों की वैकेंसी मैं बता रहा हूँ। रिजल्ट डेट आप यहाँ देख सकते हैं। रिजल्ट डेट जो है 27 तारीख टेंटेटिव रखी गई है, यानी 27 तारीख को आने के पूरे पूरे चांसेस है। आप गूगल क्रोम में भी डाल सकते हैं UP police jail warden fireman result, आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा कि उसमें 27 तारीख आपसे लिखा होगा। यहाँ पे फिजिकल डेट की बात कर लेते हैं। फिजिकल डेट जो है फरवरी के सेकेंड वीक में कराने के पूरे पूरे चांसेस हैं। आप गूगल क्रोम में भी इसे भी सर्च कर सकते हैं कि यूपी पुलिस जेल वार्डन का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, उसमें लिख के आपके पास इंटरफेस आ जाएगा। स्टूडेंट सर्वे अकॉर्डिंग मार्क्स की बात कर लेते हैं। फायरमैन में मैं बताने जा रहा हूं कि फायरमैन में और जेल वार्डन में कितने कितने लोगों के एग्जाम मार्क्स बनना है, चलिए उस पर भी बात कर लेते हैं। 5% ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके 190 से 200 के बीच में मार्क्स बन रहे हैं। 25% ऐसे स्टूडेंट हैं जिनमें 175 से 185 के बीच में मार्क्स बन रहे हैं। और 45% स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके 160 से 170 के बीच में मार्क्स बन रहे हैं। और 20% ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके 150 से 160 के बीच में मार्क्स बन रहे हैं। और 5% ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनके 135 से 48 के बीच में भी मार्क्स बन रहे हैं। यहाँ पे आप जान लीजिए कि 190 वाला तो बिल्कुल सेफ ही है, आपको ही पता है। 25% वाला भी बिल्कुल सेफ है, 175 से 85 वाला, और 160 से 170 वाला भी सेफ है। लेकिन 20% और 5% इन दोनों की डेंजर जोन में है। इनका सिलेक्शन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, क्योंकि इनका सिलेक्शन नॉर्मलाइजेशन मार्क्स पे डिपेंड करता है। नॉर्मलाइजेशन मार्क्स की बात कर लेते हैं। यूपी पुलिस फायरमैन में नॉर्मलाइजेशन मार्क्स कितने मार्क्स मिलेंगे, तो मिनिमम मार्क्स जैसा कि आप जानते हैं 3 से 5 मार्क्स आपको मिनिमम मार्क्स मिलेंगे, आपकी कैसी भी शिफ्ट हो, और मैक्सिमम मार्क्स 10 से 12 आपको मार्क्स मिलने वाले हैं। नॉर्मलाइजेशन मार्क्स कैसे मिलते हैं, जैसे कि आपका 19 की फर्स्ट शिफ्ट को आपका एग्ज़ाम हुआ। अब 19 की फर्स्ट शिफ्ट को कितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया उसकी डेट पूरी, यानी कि अगर उसमें 20,000 लोगों ने एग्ज़ाम दिया 19 की फर्स्ट शिफ्ट में, मैं अप्रॉक्सीमेट बता रहा हूँ कि 20,000 लोगों ने, मैं बता रहा हूँ कि नॉर्मलाइजेशन मार्क्स कैसे मिलते हैं। 20,000 लोगों ने एग्ज़ाम दिया, अब 20,000 लोग कितने कितने लोगों के मार्क्स बनना है। ऐसा नहीं है कि उस शिफ्ट में एक स्टूडेंट के 200 मार्क्स बन रहे हों या 190 मार्क्स बन रहे हों और उसी शिफ्ट में आपके जो मार्क्स हैं वो 150 ही बन रहे हों, वो 160 ही बन रहे हों। तो कुछ मिला के कहने का मतलब ये है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया, उन लोगों के कितने मार्क्स बने, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने बने, उनके मार्क्स कितने बने, उसी के अकॉर्डिंग आपको नॉर्मलाइजेशन मार्क्स दिया जाता है।
अगर सभी स्टूडेंट्स के 170 के आसपास बन रहे हो सभी स्टूडेंट्स के, तो आपको उस शिफ्ट में नॉर्मलाइजेशन मार्क्स ज़्यादा दिए जाएंगे। लेकिन अगर 20,000 लोगों में अगर 12,000 लोग कोई भी अगर 180 या 190 प्लस नंबर बन रहे होंगे तो उस शिफ्ट में आपको नॉर्मलाइजेशन मार्क्स कम मिलेंगे। यही नॉर्मलाइजेशन मेथड होता है, ना कि आपका ये मेथड होता है कि आपने नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा कर लिए और नंबर ऑफ क्वेश्चन काफ़ी रॉन्ग हो गए, ऐसा कुछ भी नहीं है। स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग बताया जाता है, जैसे मैंने अभी आपको बताया, यही नॉर्मलाइजेशन मेथड है। यहाँ पे हम कट ऑफ की बात कर लेते हैं, इतनी नंबर बनने हैं तो दौड़ बिल्कुल चालू कर दीजिएगा। जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि जो आपकी रनिंग है फरवरी के सेकेंड वीक में कराने के पूरे पूरे चांसेस हैं। यहाँ पे यूपी पुलिस fireman की कट ऑफ बताने जा रहा हूँ विथ नॉर्मलाइजेशन के साथ। अब मेरे पास कोई कमेंट मत करिएगा सर ये रॉ मार्क्स पे है ये या फिर नॉर्मलाइजेशन के साथ में है। आपके जितने भी रॉ मार्क्स बन रहे हों, यानी कि जितने भी आपके टोटल मार्क्स बन रहे हैं उसमें 5 से 7 नंबर आप ऐड करके ही चलिए। कोई भी स्टूडेंट हो उसमें 5-7 नंबर आप ऐड कर लीजिए। अगर आपके 170 भी बनना है तो आप 175 से 170 के बीच में अपने मार्क्स मान के चलिए, क्योंकि 5 से 7 नंबर आपको नॉर्मलाइजेशन मार्क्स मिल ही जाएगा। यही बात होती है 160 नंबर वाले की भी, तो वो भी 165 167 मान के चले, 165 167 के बीच में आपके मार्क्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ मेल कैंडिडेट्स की बात कर लेते हैं। मेल कैंडिडेट्स की कट ऑफ कितना जाने वाली है ये मैं fireman की बताने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल की 176 से 182 के बीच में जाएगी, ओबीसी की 170 से 175 के बीच में जाएगी, एससी की 162 से 167 के बीच में जाएगी और एसटी की 155 से 160 के बीच में जाने वाली है कट ऑफ। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आपके कितने मार्क्स बनने हैं और आप किस सिटी से बिलोंग करते हैं आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो मैं आपको क्लियरली बता दूं आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। इन मार्क्स के अलावा आपके पास एक भी कट ऑफ आपसे बाहर नहीं जाएगी। जब आपका रिजल्ट जारी हो तब आप मेरी इस वीडियो को देख लीजिएगा और देखिएगा मेरी कितनी सच्चाई है और मेरे कितना झूठ है। इन कट ऑफ के अलावा एक भी कट ऑफ बाहर नहीं जाएगी। इनके बीच में अगर मार्क्स बन रहे हो तो बिल्कुल आप रनिंग चालू कर दें। अब यूपी पुलिस जेल वार्डन की fireman की एक्सेप्टेड कट ऑफ बताने जा रहा हूँ विथ नॉर्मलाइजेशन के साथ। विथ नॉर्मलाइजेशन के साथ कट ऑफ बताने जा रहा हूँ। ये भी जेल वार्डन की है जो कि मेल कैंडिडेट्स की मैं बताने जा रहा हूँ। जनरल वालों की 189 से 186 के बीच में जाएगी कट ऑफ, इससे बाहर एक भी नहीं जाने वाली है। अगर आपके इतने मार्क्स नहीं बनना है तो आपका पेपर ख़राब गया है, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट मेरे पास ऐसे, नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, उसमें से 20 प्लस ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके 185, 195 ऐसे मेरे पास कमेंट आए हैं, 200, 210 ऐसे लोग ने भी इनके मार्क्स गणना है। एक स्टूडेंट का तो SC ST है, उसके भी 195 नंबर बनना है। और आप समझ लीजिए अगर SC student के 195 मार्क्स बनना है तो कितना कंपटीशन हार्ड है। आप जैसे भी जानते हैं कि SSC की जो अभी मेरिट लिस्ट आई थी CHSL की, उसमें आप देख सकते हैं 156 मेरिट गई है। समझ सकते हैं आप, 200 में से 156 मेरिट जा रही है SSC CHSL में, कहाँ 136 120 जाती थी। और आप समझ लीजिए। अब आप कहेंगे सर वो सेंट्रल का है, तो यहाँ पे भी आप आप हरियाणा का फॉर्म भरते हैं, हरियाणा पुलिस का, तो क्या वो हरियाणा वाले यूपी पुलिस का फॉर्म नहीं भरते होंगे? सोचिएगा जरा माइंड लगा के। तो मेरिट हाई नहीं जाने वाली है, जितनी मैं बता रहा हूँ इतनी ही मेरिट जाने वाली है। जनरल वालों की 189 से 186 के बीच में, ओबीसी की 174 से 170 के बीच में, एससी की 165 से 170 के बीच में और एसटी की 158 के 162 के बीच में जाने वाली है कट ऑफ। अगर इसमें आपके 170 नंबर भी बन रहे हैं तो आप उसमें 5 से 7 नंबर ऐड करके चलिएगा, क्योंकि आपके 170 नंबर आपके बन जाएंगे। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट होंगे तो आप मैक्सिमम क्वालिफाई कर जाएंगे और जनरल के भी आप क्वालिफाई होने के चांसेस आपके बनते हैं। आप किस सिटी से हैं और आपकी कितनी कौन शिफ्ट में आपका एग्जाम था, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और वीडियो बढ़िया लग रहा हो ना तो लाइक करना मत भूलिएगा और दोस्तों को जितना हो सके ना शेयर कर दीजिएगा। अगर आपकी कोई भी डिमांड हो किसी टॉपिक को लेके, किस टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं कि मुझे सर इस टॉपिक की वीडियो चाहिए, तो मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे फीमेल्स कैंडिडेट्स की एक्सेप्टेड कट ऑफ बताने जा रहा हूँ विथ normalization के साथ। फीमेल्स का भी यही लागू होता है। फीमेल्स में भी काफ़ी स्टूडेंट्स मेरे पास मैसेज आया था कि सर, कमेंट आया था कि सर मेरे 175 नंबर बनना है, 185 बनना है, एक फीमेल के तो 195 नंबर भी बनना है। अब आप समझ सकती हैं फीमेल जितनी भी हों कट ऑफ कितना वैसे जाने वाला है, क्योंकि कंपटीशन हर जगह हार्ड है, नंबर ऑफ वैकेंसीज कम है, आपको भी पता है। लेकिन पेपर किसी का ज़्यादा अच्छा नहीं गया था, लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका एग्ज़ाम अच्छा गया था। जनरल वालों की बात कर लें, फीमेल्स कैंडिडेट्स की 165 से 170 के बीच में जाने वाले हैं। ओबीसी की बात करते हैं 157 से 163 के बीच में जाने वाली कट ऑफ, एससी की 150 से 155 के बीच में और एसटी की 149 से 144 से 149 के बीच में जाने वाली है कट ऑफ। फीमेल्स का भी यही लागू होता है, या किसी स्टूडेंट्स के 150 नंबर भी बनना है तो वो 5 से 7 नंबर ऐड करके ही चले, क्योंकि normalization में आपको 5 से 7 नंबर आपको मिल जाएंगे सभी स्टूडेंट्स को। सेफ जोन की बात कर लेते हैं, सेफ जोन क्या क्या है और डेंजर जोन क्या क्या है। तो 160 नंबर किसी के बनने हो, 165 नंबर बनना है, 170 नंबर बनना है, 175 नंबर बनना हो, तो वो लोग बिल्कुल सेफ हैं, आप बिल्कुल रनिंग चालू कर दीजिए। अब इसमें से डेंजर जोन में कौन कौन है ये आप देख लीजिए, 125 नंबर वाले, 135 नंबर वाले, 145 नंबर वाले और 155 नंबर वाले यहाँ पे डेंजर जोन में हैं और 150 नंबर वाले भी डेंजर जोन में हैं। तो इन लोगों का सिलेक्शन सिर्फ normalization मार्क्स पे डिपेंड होता है। मैं आपको ये आईना दिखा रहा हूँ, मैं कोई सहानुभूति नहीं, मैं व्यूज़ पाने के लिए चक्कर में नहीं हूँ, लेकिन आपके अगर इतने मार्क्स बन रहे हैं ना तो आप बिल्कुल निराश हो जाइए, क्योंकि आपका इसमें सिलेक्शन ना बिल्कुल 100% ना चांसेस होने के हैं, क्योंकि आपका जो सिलेक्शन है ना वो सिर्फ normalization मार्क्स पे डिपेंड करता है, क्योंकि इतना भी कट ऑफ नहीं जाएगा कि आपके 145 नंबर 155 नंबर भी आपको हो जाए। लेकिन हाँ, अगर आप SC ST candidates हैं तो आप 145 से 155 में सेव हैं, चाहे वो फीमेल हो चाहे वो गर्ल हो, क्योंकि फीमेल्स की अगर बात कर लें तो 135 नंबर वाले की फीमेल्स में यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। और लेकिन जनरल वाले इसमें तो भूल ही जाएं, क्योंकि जनरल वालों को इसमें होने वाला नहीं है। ओबीसी वाले भी इसमें भूल जाएं, इसमें SC ST का सिलेक्शन हो सकता है। हो सकता है मतलब होएगा नहीं, हो सकता है। अगर आपके कोई भी डाउट हो यूपी पुलिस न्यू वैकेंसी और फिजिकल को लेके, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं, मैं आपके डाउट क्लियर कर दूंगा। यूपी पुलिस न्यू वैकेंसी के लिए और रिजल्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं अपने यूट्यूब चैनल पे ऐसी न्यू वैकेंसी की अपडेट सबसे पहले देता रहता हूँ। और वीडियो बढ़िया लगे हो ना तो लाइक करना मत भूलिएगा, और जो लोग पहले पे चैनल पे पहले विजिट करना है, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही मत भूलें। नेक्स्ट वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि किस स्टूडेंट के कितने मार्क्स बनना है विद प्रूफ के साथ। जिन स्टूडेंट ने मेरे पास कमेंट किया है सभी पर 190 बनना, 195 बनना है, उन सभी के पिक्स मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं न्यू वैकेंसी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।